नमः श्री वर्धमानाय निर्धूत कलिलात्मने सालोकानां त्रिलोकानां यद्विद्यादर्पणायते। भव्यात्माओं, हम इस श्रावकाचार ग्रंथ के अंदर पांच अणुव्रत, तीन गुणव्रत और चार शिक्षा व्रतों का अच्छी तरह से आचार्य श्री के शब्दों में अध्ययन कर रहे हैं। तो चार शिक्षा व्रतों में देशावकाशिक, प्रोषधोपवास, सामायिक, सामायिक और प्रोषधोपवास और वैयावृत्ति, ऐसे चार भेद माने गए हैं। तो देशावकाशिक और सामायिक व्रत को जान लिया, प्रोषधोपवास का प्रकरण चल रहा है। कल 108 नंबर तक श्लोक हुए हैं, आज 109वां नंबर का श्लोक प्रारंभ करती हूँ। चतुराहार विसर्जन मुपवासः प्रोषधा सकृद् भुक्तिः।
मुपवासः प्रोषधः सकृद्भुक्तिः।
सप्रोषधोपवासो।
सप्रोषधोपवासो।
यदुपोष्यारंभमाचरति।
यदि पोष्यारंभमाचरति।
जब अशन खाद्य और लेय पेय चौविध आहार का त्याग करें।
उपवास यही
और एक बार भोजन प्रोषद यह नाम धरे। तेरस पूनो एकासन कर चौदस का जब उपवास करें तब होता प्रोषधोपवासी। ऐसी विधि अष्टमी को भी करें। बहुत ही स्पष्टीकरण किया है कि सुंदर रूप से कि प्रोषद उपवास और प्रोषधोपवास का क्या लक्षण है। उपवास के लिए, लिए कहा चतुराहार विसर्जनम उपवास। चार प्रकार का जो आहार होता है, असन, खाद्य, लेह्य और पेय, ये चार प्रकार के आहार हैं। इन चारों प्रकार के आहारों का त्याग कर देना उपवास है। ये कहलाता उपवास। बहुत सारे लोग पानी लेते हैं और उसको उपवास कर दे, कह देते हैं, लेकिन पानी लेना भी पेय चीज है, इसलिए वो पूर्ण उपवास नहीं कहलाता, पानी लेकर के उपवास कहलाता है। तो चारों प्रकार के आहार का पूर्ण रूप से त्याग करना ये कहलाता है उपवास। और प्रोषधा सकृत भुक्ति, और प्रोषध किसे कहते हैं? सकृत। सकृत माने एक बार, भुक्ति माने भोजन करना। एक बार भोजन करना अर्थात मर्यादित शुद्ध एकासन करना, एक जगह बैठ करके मौन पूर्वक भोजन करना, एकासन करना, वह कहलाता प्रोषध। ध्यान देना आप, उपवास भी कभी भी किया जा सकता है और एक बार भोजन करने करके एकासन भी करते हैं, तो ये दोनों चीजें अलग-अलग हो गई। और सप्रोषधोपवासो यदुपोष्यारंभम आचरति, और क्या कहा कि जैसे तेरस को एकासन करना, चौदस को उपवास करना और पूर्णिमा या अमावस को एकासन करना, इसको कहते हैं प्रोषधोपवास। यानी दो दिन सकृत भुक्ति हुई, एक एक बार भोजन और एक दिन उपवास हुआ, इसको कहते हैं प्रोषधोपवास। इसी प्रकार से अष्टमी में होता है कि सप्तमी को एकासन करना, अष्टमी को उपवास करना और नवमी को एक बार भोजन करना, ये प्रोषधोपवास नाम का शिक्षा व्रत कहलाता है। और अमावस्या वाली चतुर्दशी को भी इसी तरह एक महीने में दो अष्टमी और दो चतुर्दशी आती हैं, तो दोनों में सप्तमी, अष्टमी, नवमी और तेरस, चौदस, अमावस या तेरस, चौदस, पूर्णिमा, इनमें तीन दिन तक इस तरह से करना ये प्रोस्थोपवास कहलाता है। और इसका जघन्य रूप इस तरह भी ले लेते हैं कि तीन दिन तक जिनको उपवास करने की शक्ति नहीं है तो तीन दिन तक एकासन करते हैं। वर्तमान में कुछ लोग अत्यंत शक्ति की क्षीणता के कारण केवल एक दिन चतुर्दशी का या अष्टमी का केवल एक दिन का उपवास या एकासन रख करके भी, यानी कि अभ्यास रूप में इस शिक्षा व्रत का पालन करते हैं। तो आचार्य श्री समंतभद्र स्वामी ने इस 109 नंबर के श्लोक के अंदर प्रोस्थोपवास का बहुत ही सुंदर स्पष्टीकरण कर दिया है। अब चलते हैं श्लोक नंबर 110 में। ग्रहण विसर्गास्तरणा
ग्रहण विसर्गास्तरणा
न्यदृष्टमृष्टान्यनादरा स्मरणे
दृष्टमृष्टान्नादरा स्मरणे
यत्प्रोषधोपवास
यत् प्रोषधोपवास
व्यतिलंघन पंचकम तदिदम
व्यतिलंघन पंचकं तदिदम्
बिन देखे और बिना सोधे पूजा की वस्तु ग्रहण करना, बिन देखे मल मूत्रादि त्याग, बिन सोधे
बिस्तर आस्तरना।
आवश्यक आदि क्रियाओं में आलस्य अनादर भी करना, निज योग्य क्रिया को विस्मरणा, ये पांच दोष इनको तजना। हर व्रत के बाद उसमें होने वाले संभावित दोषों को भी बताया गया कि पांच प्रकार से इन व्रतों में अतिचार लगते हैं। तो प्रोषधोपवास व्रत के भी, शिक्षा व्रत के पांच अतिचार बताए हैं, जिसके अंदर पहला अतिचार, बिना देखे बिना सोधे पूजा के उपकरणों को ग्रहण कर लेना, शिक्षा व्रत है ना। तो शिक्षा व्रत आगे मुनि धर्म को धारण करने की <clears throat> शिक्षा प्रदान करते हैं और गृहस्थ में रह करके गृहस्थी श्रावक श्राविकाएं इन व्रतों को धारण करके जो पालन करते हैं, उसमें ही ये अतिचार लगते हैं कि पूजा के बर्तन वगैरह उपकरण उनको बिना देखे सोधे ग्रहण करना, बिना देखी सोधी जमीन पर मलमूत्र आदि का त्याग करना, दूसरा अतिचार हुआ। बिना देखे बिना सोधे बिस्तर बिछा लेना, आवश्यक आदि क्रियाओं में अनादर करना चौथा अतिचार हुआ, और योग्य क्रियाओं को भूल जाना, ये प्रोषधोपवास व्रत की पांच अतिचार बताए गए हैं। जितना बने अपने को निरतिचार व्रतों का पालन करते हुए कर्म निर्जरा अधिक से अधिक करनी है। भव्यात्माओं, आज के स्वाध्याय का, आज के अध्ययन का यही सार समझना कि पांच अणुव्रत, तीन गुणव्रत और चार शिक्षा व्रतों के पालन में ये जो प्रोषधोपवास नाम का शिक्षा व्रत है, उसके अंदर अधिक से अधिक हम अष्टमी, चतुर्दशी आदि के दिन भगवान का स्मरण करें, भगवान के नाम का कीर्तन करें, आत्मा को अधिक से अधिक पवित्र बनाएं और पापों से दूर रहें। तो आरंभ आदि क्रियाओं से दूर रहना, उनका त्याग करके और आत्मा के निकट में आने का नाम ही उपवास है, शिक्षा व्रत है। इन, इस शिक्षा व्रत को ग्रहण करके आप सब जीवन में कल्याण करें। अब भैयावृत्ति जो अंतिम शिक्षा व्रत है उसका वर्णन कल चलेगा।